किसान साथियों, आज की जो हमारी खेती है वो है भिंडी की खेती। तो किसान साथियों, आप अगर भिंडी की खेती कर चुके हैं या अभी नहीं किए हैं, आप करने ही वाले हैं, तो किसान साथियों इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे, हमारी वीडियो को स्किप मत करें। आप पूरी जानकारी ए टू जेड मैं दूंगा। मैं उत्तम मौर्य अपने Maurya Channel में सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं। चलिए आज हम मिर्ची की वो सॉरी भिंडी की बात कर रहे हैं कि मैं भिंडी की खेती किस तरह किए हैं। थोड़ा आपको हम दिखाएंगे भी कि हम जो किए हैं भिंडी की खेती कौन सी प्रजाति की लगाए हैं, किस तरह अपने खेतों में मैंने लगाया है। तो आज हम बात करेंगे कि हमें थोड़ा किसान को दिखाना है किस तरह किसान भाई खेती करें जो भिंडी की है। शेष जो हमारा समय था लगाने का, किस टाइम में मैंने लगाया था, किस टाइम से किस टाइम तक मैंने लगाया है, तो हमारी भिंडी इस तरह हो चुकी है। जो पौधे हैं आपको थोड़ा दिखाएंगे, ये आप देख सकते हैं, ये जो आप देख सकते हैं कि किस तरह मेरी भिंडी लगी हुई है। ये भी आप देख सकते हैं, ये मेरी भिंडी लगभग आज हो चुकी है 10 से 12 दिन के करीब हो चुकी है। किसान साथियों, ये भिंडी का मैंने जो समय बताया आप लोगों को कि 10 से 12 दिन की हो चुकी थी, तो किस कारण हो चुकी थी, मैंने इसका पहले जमाव देखा। किसान साथियों, मैं आपको थोड़ा बता दूं कि जब मैंने बीज लाया था तो आप लोगों को मैंने वीडियो डाल भी दिया होगा किस तरह इसका जर्मिनेशन आपको देखना है, किस तरह मैंने आपको लाइव वीडियो भी दिखाए होंगे, आप देखे भी होंगे अगली वीडियो जो हमारी थी। मैंने इसी भिंडी की जो बीज थी इसी को मैंने संशोधित किया था, किस तरह संशोधित करके लगाया था, तभी मेरा जो 10 से मैंने 12 दिन बताया है, तभी इस तरह मेरी भिंडी जो आपको दिख रही है ये तभी इस तरह हो पाई है। तो किसान साथियों, यदि आप भिंडी की खेती नहीं किए हैं या करने ही वाले हैं तो आपको समय शेष नहीं बचा है आपके पास, आपका जो समय शेष है लगाने का, तो आप किस समय तक किस समय तक लगा सकते हैं, किस समय से लेकर किस समय तक, तो आपको लगाना है तो मार्च तक, तभी आप उससे अच्छा उत्पादन ले सकते हैं, तभी आप अच्छे उसकी खेती कर सकते हैं। तो किसान भाई अगर नहीं किए हैं या करना चाहते हैं तो आप हमारे इस तरीके से जो मैंने बताया है उस तरीके से खेती कर सकते हैं। किसान भाई, जो हमने बीजों का चयन किया था, कौन सी बीजों का चयन किया था, अब हम जो आपको बता रहे हैं बीज वो गोल्डन के नाम से आती है। ये जो है बहुत ही अच्छी बीज होती हैं। ये लगभग एक बीघे में हमें, मैंने आपको बताया भी होगा कि मैं अगली जो आपको वीडियो भी दिखाया था किसान के द्वारा, वो किसान से थोड़ा हटके है मेरी ये जो भिंडी है, और उसने जो हमें किसान से आपको जानकारी दिलवाए थे कि लगभग एक बीघे में उसने 60 से 70, वो थी बारिश वाली। किसान साथियों, आपको इतना उत्पादन एक बीघे में नहीं मिलेगा क्योंकि यह है गर्मी वाली। गर्मी साथियों, मैंने आपको जो बताया था कि शेष जो आपके पास समय है उस समय के साथ आप खेती कीजिए। अब मैंने बताया कि इसका जो रेट होगा कितना ही अच्छा होगा। तो किसान साथियों, जो मैंने बीज का सिलेक्शन किया है 10 से 12 दिन में मैंने इसका जर्मिनेशन देख करके ही इसके बाद फिर बुआई किया है। बुआई का किस तरह मैंने बुआई किया आपको थोड़ा दिखाना चाहूँगा कि इसकी जो शेष दूरियाँ हैं ये आप देख सकते हैं। ये लाइन की लाइन जो दूरी आप देख रहे हैं, लाइन से लाइन की इधर दूरियाँ जो देख रहे हैं बीच वाला, तो ये लगभग हमारा है 2.5 फीट के करीब। किसान साथी, ये 2.5 फीट के करीब है। और जो ये बीजों का बीज का जो बीज का दूरी है ये लगभग 1 फुट से कुछ ही कम है, ये आधे ही फुट के करीब है किसान साथियों। तो आप इस तरह करना है आपको भी। और रही से जो आपको लगाना है तो किसान साथियों आपको 2 ही बीज डालना है। क्या होता है ये हमारा देख सकते हैं आप, इसमें भी 2 है, लेकिन इसमें क्या होगा थोड़ा कीड़े इधर देख लीजिए, कीड़े भी लग चुके हैं, इसमें काट भी दिए हैं। और ये देखिए आपका एक भी बीज इसमें नहीं जमाव लिया है, शेष जो बीज था हमारा वो मर चुका है इसमें जो मैंने डाला था, अभी एक ही लगा है। तो आपको ध्यान है कि किसान साथियों आपको 2 बीज डालना है ताकि जब आपका एक बीज ना निकले तो दूसरा बीज हमारा रह जाए। तो किसान साथियों, आपको इस तरह खेती करना है। और खेती का मूल कारण क्या होता है, खेती में शेष जो हमें लगाना है तो खेती को किस तरह तैयार करना है। तो किसान साथियों, आपको थोड़ा मैं बताऊंगा कि खेती को किस तरह तैयार करना है। इसमें मूल कारण क्या होता है कि आपको जब खेती करें किसान साथियों, आपको खेती में क्या करना होगा, सबसे महत्व होता है जो हमें गोबर या कंपोस्ट वाली खादें आती हैं उसको डला देना होता है। फिर रोटावेटर से मैंने जुताई करवा दिया। अब शेष जो हमें नमी की बात करें तो सिंचाई भी करना होगा, वो भी हल्की नमी के साथ। हमें जब ये थोड़ा नमी कम हो इसके बाद हमें बीजों को लगा देना है, डाल देना है अपने खेतों में। तो किसान साथियों, अब हमें खेती की तैयारी का ज़्यादा नहीं राय लेना है। खेती की आप जिस तरह करना चाहते हैं, आपको अभी क्या होगा, अब इसमें मैंने कोई उर्वरक खादें नहीं डाली हैं, क्योंकि अब हमें इसको क्या कराना है, निराई गुड़ाई अपने हाथों से करेंगे। इसके बाद फिर हमें खेत जो शेष उर्वरक खादें डालनी होगी वो हम डाल सकते हैं। किसान साथियों, यदि आप भी इस तरह खेती करें तो आपको हो सकता है किसान साथियों कि आप अच्छा इनकम इससे ले सकते हैं। तो किसान साथियों, आप भिंडी की खेती जो करेंगे इस समय उसका रेट है जो भिंडी का बहुत ही हाई होने वाला है। तो किसान साथियों, आप भिंडी की खेती ज़रूर करें। इसीलिए मैं हर एक वीडियो में आपको दिखाए भी होंगे कि खेती के साथ साथ लागत भी आपकी कम लगेगी और खेती का उत्पादन भी आप अच्छा ले सकते हैं, जो फसल होगी उसका उत्पादन भी अच्छा ले सकते हैं। तो किसान साथियों, इतना ही। अब अगले वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा और बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लें ताकि हर एक जानकारी आप तक पहुँचती रहे। मैं उन लोगों के लिए कहना चाहूँगा, किसान भाइयों के लिए, कि आज तक की जो खेती की है कामयाब नहीं हुई है, लेकिन ये जो खेती है आप लोग देख सकते हैं भिंडी की, तो आप इस तरह करें। किसान साथियों, इसके लिए मैं हर एक किसान भाइयों को संबोधित करता रहता हूँ, उन्हें जानकारी देता रहता हूँ कि आप खेती में कामयाब सक्सेस ज़रूर होंगे। तो किसान भाइयों, आप लोगों को मैं कहना चाहूँगा, जय जवान जय किसान।